23 अप्रैल 2024 को मंगल राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। इस दिन मंगल मीन राशि में प्रवेश करेंगे। लगभग 45 दिनों के लिए ये गोचर होगा। मंगल के राशि परिवर्तन की श्रृंखला में ये चौथी वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। जी हाँ, मंगल के राशि परिवर्तन की जो ये सीरीज़ है, इसकी ये आखिरी वीडियो है। इसमें आज मैं बाकी बची हुई तीन राशियों की बात करूंगी, जो कि हैं मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि। आज इनके बारे में चर्चा करेंगे कि इनके लिए मंगल का गोचर कैसा रहने वाला है। तो बिना देर किए हुए आइए शुरू करते हैं वीडियो। एक खास सूचना आपके लिए प्रिय दर्शकों, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि हम बहुत जल्दी एक नया कार्यक्रम लेकर आने वाले हैं, जिसमें वीडियोस के नीचे आपके द्वारा किए हुए कमेंट्स में पूछा गया एक प्रश्न जो कि आपकी कुंडली से रिलेटेड हो सकता है, उसका जवाब हम वीडियोस में दिया करेंगे। तो मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का। तो चलिए आज का राशिफल शुरू करते हैं। मैं आपको बता दूं कि ये राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। सबसे पहले बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि वालों के लिए मंगल का ये गोचर तृतीय भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि वर्तमान समय में राहु भी मीन राशि में ही विराजमान है। ऐसे में मंगल और राहु की युति से अंगारक योग का निर्माण हो रहा है। मंगल का तृतीय भाव में गोचर होना अच्छा माना जाता है, क्योंकि मंगल तृतीय भाव में भी कारक होते हैं और राहु भी तृतीय भाव में कारक होते हैं। तो ऐसे में मंगल का तीसरे भाव में गोचर करना आपके लिए अच्छा रहेगा। आपके पराक्रम में वृद्धि होगी। भाई बहनों के साथ अगर आपके संबंध थोड़े कमज़ोर थे तो छोटे भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते इस गोचर काल के दौरान मजबूत हो सकते हैं। आपके पुरुषार्थ में वृद्धि होगी। अपने पुरुषार्थ से, अपने पराक्रम से आप अपने कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। अपने जीवन में सफलता आप अपने पुरुषार्थ के द्वारा इस गोचर काल में प्राप्त कर सकते हैं। दर्शकों, आपको पता ही होगा कि मंगल की तीन दृष्टियां होती हैं। तो पहली दृष्टि मंगल की आपके षष्ठ भाव में पड़ेगी। मैंने आपको पहले ही बताया है कि मंगल के साथ राहु भी आपके तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं। ऐसे में जहाँ जहाँ मंगल की दृष्टि पड़ेगी वहाँ राहु का प्रभाव भी मिल जाएगा।
और जहाँ जहाँ राहु दृष्टि करेंगे वहाँ वहाँ आपको मंगल का प्रभाव भी मिलेगा। में जब मंगल की छठे भाव पर दृष्टि है, जिसमें कि राहु का प्रभाव भी सम्मिलित है, तो ये दृष्टि आपके लिए शुभ फल देने वाली होगी। जी हाँ, कोर्ट कचहरी के अगर आपके कोई कार्य अब तक रुके हुए थे, फंसे हुए थे, तो उनमें अब आपको राहत मिलने वाली है, वो कार्य आपके पूर्ण होने वाले हैं। मकर राशि के जो जातक विद्यार्थी हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे थे, उनके लिए भी ये गोचर काल शुभ परिणाम देने वाला रहेगा। सरकारी काम, रुके हुए काम आपके इस गोचर काल के दौरान बन सकते हैं। शत्रु भी इस गोचर काल में आपसे डर कर ही रहेंगे। जी हाँ, आप इस गोचर काल के दौरान अपने शत्रुओं पर हावी रहने वाले हैं। मंगल की दूसरी दृष्टि की बात करें तो वो आपके नवम भाव पर पड़ रही है। नवम भाव पर राहु की भी पूर्ण दृष्टि है। ऐसे में भाग्य का साथ आपको इस गोचर काल के दौरान भरपूर मिलने वाला है। आपका भाग्य आपसे चार कदम आगे चलने वाला है। जी हाँ, इस गोचर काल में भाग्य का हर पग पर आपको साथ मिलेगा, परंतु पिता के स्वास्थ्य में थोड़ी सी कमी इस गोचर काल के दौरान आ सकती है। पिता के स्वास्थ्य के संबंधित आपको कोई ना कोई चिंता इस गोचर काल में सता सकती है। बाकी भाग्य की दृष्टि से देखा जाए तो ये गोचर काल आपके भाग्य में वृद्धि करने वाला ही रहेगा। मंगल की तीसरी दृष्टि की बात करें तो वो आपके दशम भाव पर पड़ेगी। दशम भाव जिसे हम कर्म का भाव भी कहते हैं, ऐसे में आपको अपने कार्य क्षेत्र में तरक्की मिलने वाली है। अगर आप सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो भी ये गोचर काल आपके लिए अच्छा रहने वाला है। नौकरी करने वालों के लिए, चाहे आप प्राइवेट नौकरी करते हो या फिर सरकारी नौकरी करते हो, ये गोचर काल आपको उन्नति प्रदान करने वाला, कार्य क्षेत्र में नौकरी में प्रमोशन दिलाने वाला रहेगा। अगर आप बिजनेस करते हैं तो भी आपके लिए ये गोचर काल अच्छा रहने वाला है। तो ओवरऑल अगर मकर राशि वालों के लिए देखा जाए तो मंगल का ये गोचर आपको हर जगह से भाग्य में वृद्धि करने वाला और तरक्की प्रदान करने वाला रहेगा। शत्रु भी आपसे इस गोचर काल के समय थोड़ा दब कर रहेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं अगली राशि की, कुंभ राशि। जी हाँ, 23 अप्रैल 2024 को दिन मंगलवार, मंगल मीन राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। ऐसे में कुंभ राशि वालों के लिए मंगल का ये गोचर क्या कुछ नया लेकर आने वाला है, आइए जानते हैं। मैं ये राशिफल आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। कुंभ राशि वालों के लिए मंगल का ये गोचर द्वितीय भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, आपको पता ही होगा कि राहु भी वर्तमान में मीन राशि में ही विराजमान है। ऐसे में आपके द्वितीय भाव में मंगल और राहु की युति होने से अंगारक योग का निर्माण हो रहा है।
मंगल और राहु की युति होने से जहाँ जहाँ पर मंगल की दृष्टि जाएगी वहाँ वहाँ पर आपको राहु का प्रभाव भी देखने को मिल जाएगा और जहाँ जहाँ राहु दृष्टि करेंगे वहाँ वहाँ आपको मंगल का प्रभाव भी देखने को मिल जाएगा। मंगल का ये द्वितीय भाव में गोचर इस बात की ओर संकेत करता है कि आपकी वाणी में कटुता इस गोचर काल के दौरान आ सकती है। आप बोलेंगे तो शायद सत्य, पर दूसरे को वो कड़वा लग सकता है और ऐसा कड़वा कि आप किसी विवाद में भी फंस सकते हैं। इसलिए बोलने से पहले इस गोचर काल के दौरान दो बार विचार विमर्श जरूर कर लीजिए। सोच समझ कर ही इस गोचर काल के दौरान वाणी का प्रयोग करें। मंगल की दृष्टियों की बात करें तो मंगल की पहली दृष्टि आपके पंचम भाव में पड़ रही है। पंचम भाव में पड़ने वाली ये दृष्टि, जिसमें राहु का प्रभाव भी शामिल ही होगा, ये ये दर्शा रही है कि इस गोचर काल के दौरान संतान से कोई मतभेद आपका हो सकता है या संतान संबंधी कोई परेशानी, कोई चिंता आपको इस गोचर काल के दौरान रह सकती है। प्रेम संबंधों के लिए भी ये गोचर काल इतना शुभ नहीं रहेगा। अगर आप विद्यार्थी हैं तो हो सकता है पढ़ाई से भी आपका ध्यान थोड़ा भटक जाए इस गोचर काल के दौरान। पेट संबंधी कोई समस्या आपको इस गोचर काल के दौरान आ सकती है। देखिए, मंगल और राहु द्वितीय भाव में होने इस बात की ओर भी संकेत करते हैं कि आपको इस गोचर काल के दौरान खान पान का ध्यान रखना चाहिए। खान पान का ध्यान रखिए ताकि आपको पेट संबंधी परेशानियां इस गोचर काल के दौरान परेशान ना करें। मंगल की दूसरी दृष्टि आपके अष्टम भाव पर पड़ने वाली है। अष्टम भाव जिंदगी में अचानक होने वाली घटनाओं को रिप्रेजेंट करता है। गुप्त विद्याओं का, रहस्यमयी चीजों का भाव भी अष्टम भाव है। जो गुप्त है वो इस अष्टम भाव से देखा जाता है। ऐसे में राहु की पूर्ण दृष्टि भी अष्टम भाव पर है तो आपको इस गोचर काल के दौरान अचानक लाभ या फिर अचानक हानि हो सकती है। जो लोग रिसर्च फील्ड से जुड़े हैं उनके लिए ये गोचर काल अच्छा है। अचानक लाभ और अचानक हानि के योग इस गोचर काल में आपके लिए बन रहे हैं। कोई वाहन आदि अगर आप चलाते हैं तो ध्यान से इस गोचर काल के दौरान चलाएं। मंगल की तीसरी दृष्टि आपके नवम भाव पर पड़ेगी, जिसमें राहु का प्रभाव भी शामिल होगा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है इसके बारे में। तो ऐसे में मंगल की दृष्टि नवम भाव पर पड़ना इस बात की ओर संकेत करती है कि आपको इस गोचर काल के दौरान किस्मत का भरपूर साथ मिलेगा। भाग्य आपका इस गोचर काल के दौरान साथ देगा, भाग्य में आपके वृद्धि होगी।
हालांकि पिता के स्वास्थ्य को लेकर कोई चिंता इस गोचर काल में आपको बनी रह सकती है। बाकी भाग्य की दृष्टि से देखा जाए तो ये गोचर काल आपके लिए अच्छा है। आपकी किस्मत दो कदम आपसे आगे ही चलेगी। तो ये था कुंभ राशि वालों के लिए मंगल के गोचर का प्रभाव। आइए अब बात करते हैं अगली राशि की। राशि चक्र की आखिरी राशि यानी कि मीन राशि की बात अब करेंगे। 23 अप्रैल 2024 को मंगल राशि परिवर्तन करके मीन राशि में ही जा रहे हैं। ऐसे में मंगल का ये राशि परिवर्तन मीन राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, आइए जानते हैं इस वीडियो में। प्रिय दर्शकों, ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार ही बताने जा रही हूँ, तो आइए चर्चा शुरू करते हैं। मीन राशि वालों के लिए मंगल का ये गोचर प्रथम भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में राहु भी मीन राशि में ही विराजमान है। ऐसे में मंगल और राहु की युति होने से अंगारक योग का निर्माण हो रहा है। दर्शकों, ऐसे में इस गोचर काल के दौरान आपके अंदर क्रोध अधिक बढ़ सकता है। इस गोचर काल में आप अत्यधिक क्रोध कर सकते हैं। घमंड भी आपके अंदर थोड़ा सा इस गोचर काल के दौरान बढ़ने वाला है। दिमाग में क्रिएटिव आइडियाज इस गोचर काल के दौरान आपके आएंगे। दुश्मनों से, शत्रुओं से चार कदम आगे की सोच आपके इस गोचर काल के दौरान होगी, जो कि आपके लिए फायदेमंद रहेगी। जो शत्रु भी ना सोच सके ऐसी सोच आप इस गोचर काल के दौरान सोच लेंगे। तो इस लिहाज से तो ये गोचर काल आपके लिए अच्छा ही है। चलिए बात करते हैं मंगल की दृष्टियों की। मंगल की तीन दृष्टियां होती है, ये तो आपको पता ही होगा। मंगल की जो पहली दृष्टि है वो आपके चतुर्थ भाव पर पड़ेगी। प्रिय दर्शकों, मैंने आपको पहले ही बताया है कि मंगल और राहु की युति आपके प्रथम भाव पर हो रही है। ऐसे में जहाँ जहाँ मंगल की दृष्टि होगी वहाँ आपको राहु का प्रभाव भी शामिल मिलेगा और जहाँ जहाँ राहु की दृष्टि पड़ेगी वहाँ वहाँ मंगल का प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। ऐसे में मंगल के चतुर्थ भाव पर दृष्टि, जिसमें कि राहु का प्रभाव भी शामिल है, इस बात की ओर संकेत करता है कि इस गोचर काल में आपको भूमि, वाहन, भवन का सुख प्राप्त हो सकता है। जी हाँ, भूमि, वाहन इत्यादि के सुखों में इस गोचर काल में वृद्धि होगी। भौतिक सुख आपके इस गोचर काल में बढ़ेंगे, परंतु किसी पर भी आंख मूंद कर विश्वास ना करें। धोखा भी आपको इस गोचर काल के दौरान मिल सकता है। कोई भी लेन देन करने के समय विचार विमर्श जरूर करें, किसी पर भी आंख मूंद कर विश्वास ना कीजिए। माता के स्वास्थ्य को लेकर ये गोचर काल आपकी चिंता बढ़ा सकता है। माता का स्वास्थ्य इस गोचर काल के दौरान जरूर रखिए। मंगल की दूसरी दृष्टि की बात करें जो कि आपके सप्तम भाव पर पड़ने वाली है।
राहु की पूर्ण दृष्टि भी आपके सप्तम भाव पर है। ऐसे में हो सकता है कि वैवाहिक जीवन में कोई समस्या आपकी इस गोचर काल के दौरान आ सकती है, या फिर आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य इस गोचर के दौरान थोड़ा ठीक ना रहे, ऐसी प्रॉब्लम आपको इस गोचर काल के दौरान आ सकती है। जो लोग पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं उनके लिए भी ये गोचर काल इतना शुभ नहीं कहा जा सकता। कोई ना कोई परेशानी साझेदारी के बिजनेस में आपको इस गोचर काल के दौरान देखने को मिल सकती है। मंगल की तीसरी दृष्टि की बात करें तो वो आपके अष्टम भाव पर पड़ेगी। ऐसे में अगर आप रिसर्च फील्ड से जुड़े हुए हैं, कोई किसी सब्जेक्ट पर अगर आप पीएचडी कर रहे हैं या फिर किसी सब्जेक्ट पर आप गूढ़ ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। अचानक धन लाभ या किसी प्रकार का लाभ आपको इस गोचर काल के दौरान हो सकता है। हालांकि थोड़ी हानि भी हो सकती है, परंतु लाभ होने की संभावना इस गोचर काल में अधिक है आपके लिए। तो ये था मीन राशि वालों के लिए कैसा रहेगा मंगल का गोचर। मैं आशा करती हूँ आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही और वीडियोस के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। हरि।